नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। एक बार फिर बाहुबली रमाकांत यादव सुर्खियों में आ गए हैं। इस बार बाहुबली रमाकांत यादव ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को निशाने पर ले लिया है। योगी आदित्यनाथ के बयान पर काफ़ी नाराज चल रहे थे रमाकांत यादव। अभी हाल ही में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अखिलेश यादव पर कहा कि अगर संविधान ना होता तो अखिलेश यादव आज सैफई में भैंस चराते और मुख्यमंत्री ना बन पाते। इसी बात पर रमाकांत यादव योगी आदित्यनाथ पर खूब बरसे और योगी आदित्यनाथ पर को खूब लताड़ा। रमाकांत यादव ने कहा कि अगर हमारा समाज शिक्षित हो गया होता और इनके पाखंडों को समझ गया होता तो आज ये कमंडल लेकर भीख मांगते। रमाकांत यादव के इस बयान से पूरे प्रदेश में हलचल मच गया है। आपको बता दें कि रमाकांत यादव उत्तर प्रदेश के बड़े बाहुबली नेता कहे जाते हैं। रमाकांत यादव के इस बयान से काफ़ी हड़कंप मच गया है। रमाकांत यादव ने कहा कि अगर हमारा समाज शिक्षित होता और हम लोग इनके पाखंडों में ना आते तो आज योगी आदित्यनाथ कमंडल लेकर भीख मांगते। बस यही बात पूरे प्रदेश में आग की तरह फैल गई और रमाकांत यादव एक बार फिर सुर्खियों में आ गए हैं। आपको बताते चलें कि रमाकांत यादव भदोही लोकसभा सीट से सांसदी का चुनाव लड़ रहे हैं और वो कांग्रेस के प्रत्याशी बनाए गए हैं। पूर्वांचल के बड़े बाहुबली नेता कहे जाते हैं रमाकांत यादव। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।